तो दुनिया में मुर्गी पहले आई या फिर अंडा? अंडे में से मुर्गी पहले निकली या मुर्गी से अंडा? अब यह बहस बड़ी पुरानी है और आज तक किसी भी नतीजे पर नहीं पहुंच पाई है और ना ही शायद कभी पहुंच पाएगी। लेकिन देश का मिजाज तो आप समझते ही हैं। कल से एक नई बहस छिड़ी हुई है कि दुनिया में हिंदू पहले आया या मुसलमान। दिल्ली में जमीयत उलेमाए हिंद के जलसे से कल नया बखेड़ा खड़ा हुआ। जमीयत के प्रमुख maulana arshad madani ने एक झटके में बहस को बाबा आदम के जमाने में पहुंचा दिया और ये दावा कर दिया कि जिसे हिंदू ओम कहते हैं वही तो अल्लाह है, जिसे हिंदू मनु कहते हैं वही आदम है। वो यहां तक रहते तो चल भी जाता, लेकिन वो बहस को और आगे ले गए, जताने लगे कि दुनिया में हिंदू से पहले तो मुसलमान आ गए, ये भी कि इस्लाम हिंदू धर्म से भी पुराना धर्म है। इतना बोलने के बाद बखेड़ा तो होना ही था। कल जमीयत के मंच पर जैन मुनि और कई हिंदू संत मंच छोड़कर चले गए और अब यह मुद्दा सियासत ने लपक लिया है। सद्भाव के नाम पर सम्मेलन बुलाकर यह सब कहना arshad madani की आदत है या फिर शरारत है, आज हम बहस करेंगे इसी पर। इसमें हमारे साथ कई खास मेहमान भी जुड़ रहे हैं, आपको बता देते हैं। हमारे साथ यूपी सरकार में मंत्री रहे मोहसिन रजा, हमारे साथ डॉक्टर रिजवान अहमद पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं, मौलाना अली कादरी इस्लामिक स्कॉलर हैं, मुफ्ती मंजूर जियाई इस्लामिक स्कॉलर हैं और यास्मीन फारूकी सचिव हैं एसडीपीआई की, वो भी हमारे साथ जुड़ेंगी। लेकिन उससे पहले इस पूरे मामले को समझने के लिए जल्दी से आप ये रिपोर्ट देखिए।
जब कोई नहीं था, न श्री राम थे।
आप दिल्ली आइए, आप मुझे सहारनपुर बुला लेंगे, मैं सहारनपुर आऊंगा।
दिल्ली के रामलीला मैदान में जमीयत उलेमाए हिंद का चौंतीसवां जलसा खत्म हो गया। ये जलसा था भाईचारे के नाम पर। पहले दिन अच्छी अच्छी बातें हुई, दूसरे दिन थोड़ा विवाद हुआ और तीसरे दिन तो बवाल हो गया। बवाल के सेंटर में थे छोटे और बड़े मदनी। शुरुआत maulana MahmoodMadani ने की।
जितना ये देश नरेंद्र मोदी और मोहन भागवत का है, उतना ही ये देश महमूद का भी है। न महमूद इनसे एक इंच आगे है और न वो महमूद से एक इंच आगे है।
देश जितना भागवत मोदी का उतना ही महमूद का, इस पर कहीं से कोई ऐतराज नहीं आया। लेकिन इस्लाम भारत में ही जन्मा, अचानक से ये बात गले नहीं उतरी, ना ही कोई खास रिएक्शन आया। लेकिन भतीजे की चिंगारी को अगले दिन चाचा arshad madani ने हवा दे दी, वो भी दूसरे सारे धर्मों के लोगों को मंच पर बैठाकर।
बड़े बड़े धर्म गुरुओं से पूछा, जब कोई नहीं था, न श्री राम थे, न ब्रह्मा थे, न शिव थे। जब कोई नहीं था तो सवाल पैदा होता है कि मनु पूजते किसको थे?
बड़े मदनी विवाद को बाबा आदम के जमाने में ले गए और इसमें आदम, हव्वा, मनु, अल्लाह, ओम सबको खींच लिया। दावा कर दिया कि आदम ही मनु है और अल्लाह ही ओम है। मंच पर हिंदू, सिख और जैन संतों के सामने जताने में पूरी जान झोंक दी कि दुनिया में सबसे पहले मुसलमान आए, बाद में हिंदू और बाकी।
इस मुल्क की तारीख ये है कि अल्लाह ने, ओम ने इसी धरती के ऊपर मनु को उतारा है। मनु यानी आदम को उतारा है। हम उसी के पूर्व, वही हमारे पूर्वज हैं, सबके पूर्वज हैं, नबियों के पूर्वज हैं, रसूलों के पूर्वज हैं, हिंदुओं के पूर्वज हैं।
लेकिन मनु को आदम और ओम को ही अल्लाह बताने पर जैन संत LokeshMuni उखड़ पड़े। उन्होंने तुरंत माइक संभाला, arshad madani की नीयत पर सवाल उठाए और उन्हें शास्त्रार्थ की चुनौती दे डाली।
मैं मदनी साहब, आप मेरे पिता तुल्य हैं, मैं आपको दावत देता हूं शास्त्रार्थ के लिए। आप दिल्ली आइए, आप मुझे सहारनपुर बुला लेंगे, मैं सहारनपुर आऊंगा।
बस इतना कहकर LokeshMuni ने जमीयत के जलसे का बॉयकॉट कर दिया। arshad madani को लानतें देते हुए उनके पीछे पीछे और भी हिंदू, सिख और जैन संत मंच से उतरकर चले गए।
इस्लाम धर्म बुरा नहीं है, इस्लाम में कुछ ऐसे लोग हैं जो नफरत फैलाते हैं। भारत एक अच्छा देश है जिसमें सब धर्मों का सम्मान है।
ये सद्भावना सम्मेलन था या जमीयत की जहरीली जमात का जमावड़ा था? बात धर्म की करते हैं और काम अधर्म का करते हो, शर्म आनी चाहिए।
हिंदू मान्यता के अनुसार मनु से सारे मनुष्य जन्मे हैं। इस्लामिक मान्यता है कि आदम से सारे इंसान आए। अब जमीयत की नीयत पर सवाल है कि उसने माहौल सुधारने के लिए जलसा किया था या बिगाड़ने के लिए।
ये वो लोग हैं जो सद्भाव का चोला और सांप्रदायिकता का झोला लेकर के कभी कहेंगे कि ये धर्म पहले आया था, फिर कभी कहेंगे कि भगवान बाद में आया, अल्लाह पहले आया। ये सब क्या कंफ्यूजन है। आप सद्भाव पैदा करने की बात नहीं कर रहे हैं, दुर्भाव पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं।
हालांकि जमीयत के नुमाइंदों को नहीं लगता कि arshad madani के बयान पर किसी तरह के मलाल की जरूरत है। जमीयत का कहना है कि मुसलमानों पर गलतफहमी मदनी नहीं दूर करेंगे तो कौन करेगा।
छलांग करके नहीं बल्कि आप जिस रास्ते से तशरीफ लाए थे उस रास्ते से आप निकलिए, दुरूद शरीफ पढ़ते हुए, इस्तिग़फार पढ़ते हुए।
लेकिन कई मुस्लिम धर्मगुरु मदनी से इत्तेफाक नहीं रखते। इनका कहना है कि मदनी को इस्लाम की तारीफ का हक था, लेकिन उन्होंने इस मंच से इस्लाम को दूसरों पर थोपने की कोशिश की, जो ठीक नहीं थी।
इस तरीके के बयानात देने से मेरे ख्याल से कोई फ़ायदा नहीं है कि जिससे मुल्क के अंदर एक नई फ़िज़ा क्रिएट हो। लिहाजा ये सब निराधार बहसों को मदनी साहब को नहीं उठाना चाहिए।
देखिए, मदनी एंड मदनी कंपनी अर्थात चचा जान अरशद साहिब और भतीजे महमूद साहब ने मर्यादा पुरुषोत्तम राम के नाम में ही सद्भावना के नाम में दुर्भावना परोसकर सनातन धर्म, ब्रह्म, मनु, ओम आदि के खिलाफ जहर उगला है। उन्होंने भारत में आग लगाने का असफल प्रयास किया है।
जमीयत के मंच से और arshad madani के बयानों से उठा ये पहला विवाद नहीं है। धर्मांतरण के बचाव से लेकर आतंकवाद के आरोपियों की कानूनी मदद तक विवादों का पूरा इतिहास रहा है। जमीयत पर वर्चस्व की चाचा भतीजे की लड़ाई भी जग जाहिर है, जिसमें दोनों मुसलमानों को अक्सर उलझाते हैं, कंफ्यूज करते हैं। Bureau report, Bharat express.
और इसीलिए सवाल भी उठ रहा है कि arshad madani ने जो कुछ कहा ये उनकी आदत है या फिर कोई शरारत है। हमारे साथ कई खास मेहमान है। सबसे पहला सवाल तो मोहसिन रजा साहब आप ही से है। ये बार बार कहा जा रहा है कि धर्मों की तारीख बताकर maulana arshad madani सनातन का अपमान कर रहा है। मोहसिन रजा जी, आवाज पहुंच रही है आप तक? मुफ्ती मंजूर जियाई, अगर आप मुझे सुन पा रहे हो, यही सवाल मैं आपसे भी पूछना चाहती हूँ, ये कौन सी धर्मों की तारीख बता रहे हैं maulana arshad madani?
अदिति देखें, दो अहम बातें हैं इस बीच में। और जिस तरीके की भाषाओं का इस्तेमाल वहाँ पर हुआ है, ये बहुत अहम है कि अगर कोई शख्स अपने दीन, अपने धर्म, अपने मज़हब की बात करता है तो उसकी आज़ादी अपने मुल्क ने और संविधान ने दे रखी है, वो करें। लेकिन अगर किसी और मज़हब के धर्मगुरुओं को बुलाकर उन धार्मिक लोगों को, बड़े लोगों को बैठा करके किसी का अपमान करना, ये बिल्कुल मुनासिब नहीं है। और इस अपमानजनक बातों को सुधारने के लिए उन्हें माफ़ी भी तलब करनी चाहिए और उन तमाम लोगों को बैठा करके बात ये करनी चाहिए, अगर मेरी बातें आपके समझ में नहीं आई हैं या गलती से कुछ बातें निकली हैं, इस बात का इजाला मुल्क के सामने होना चाहिए। दूसरा अहम पहलू ये है कि वो जो बातें बता रहे हैं, ये बात समझने की है कि आखिर आदम और मनु में क्या फ़र्क है। ये अगर वो नहीं समझा पाए मदनी साहब, तो यकीनन मैं समझूंगा कि पैनल में बैठे हुए लोग भी समझा देंगे। और अदिति, आप तो बहुत अच्छा बोलती हैं इस पर और आप तो बहुत अच्छे से समझा सकती हैं, देश को बता दीजिए कि आदम कौन है और मनु कौन है। मुझे उम्मीद है कि इस पर ज़रूर बहस भी होगी और आप इस पर ज़रूर इस पर टिप्पणियाँ भी करेंगे। लेकिन एक बात बहुत वाज़ेह है कि हम सब का यकीन अल्लाह पर है, हम सब का यकीन अपने उन बुज़ुर्गों के बताए हुए राह पर है जिस पर हमारे बुज़ुर्गों ने हमें सिखाया है और हमें बताया है, और किताबों के ज़रिए से और धार्मिक किताबों के ज़रिए से जो इत्तलात है, हम यही कहते हैं कि मेरा खुदा वो जो सबका पालनहार है।
देखिए मुफ्ती मंजूर जियाई, धर्म में आस्था पर किसी को कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप दूसरे धर्म के इष्ट का वजूद नकारने लगे, धर्मों में एक तरह की प्रतिस्पर्धा की बातें करने लगे, तो फिर मंशा और मंसूबे दोनों पर सवाल उठेंगे और वही सवाल maulana arshad madani के बयान के बाद उठ रहे हैं सर, इसीलिए उठ रहे हैं वो सवाल।
बिल्कुल। नहीं, ये नकारना नका बिल्कुल सही कहा आपने,
एक कमेंट में यहाँ पर डॉक्टर रिजवान अहमद का ले लेती हूँ।
लेकिन आखिर वो कौन सा मंशा की बात कर रहे हैं आप?
डॉक्टर रिजवान अहमद, सनातन का अपमान इसे बताया जा रहा है और maulana arshad madani धर्मों की कौन सी तारीख बता रहे हैं, ये ये सवाल पूछा जा रहा है और जरूरत क्या थी?
हेलो हेलो
जी जी मैं सुन पा रही हूं आपको।
हेलो, फिर जी हाँ, जय हिंद, वंदे मातरम।
जय हिंद।
अभी मैं जियाई भाई को सुन रहा था, फोन देर से कनेक्ट हुआ। ये सब ऐसा बताया जा रहा है कि सनातन धर्म का अपमान हुआ है। आदिति, मेरी बात सुनने से पहले मुसलमान जरा सीटों की बेल्ट बांध लें, पेटी बांध लें और घबराएं ना। अरे अपमान तो पूरा मुसलमानों का कर दिया इन्होंने, मदनी साहब ने छोड़ा क्या मुसलमानों के पास? और आप बता रहे हैं सनातनों का हुआ और जियाई भाई भी बोल रहे हैं ऐसे में अपमान कर दिया। अरे इस्लाम का अपमान कर दिया, मुसलमानों का कर दिया। बस तीस सेकंड दे दीजिए। पहले arshad madani साहब की बात पकड़ लेता हूं। उन्होंने कहा अल्लाह और ओम एक है, यानी अब हम आज से नमाज पढ़ते हुए, और दोनों की शक्ल नहीं है। उन्होंने कहा मनु ओम को पूछते थे, ओम हवा है, वही तो अल्लाह है। यानी आज से नमाज पढ़ते हुए मुसलमान अपने दिमाग में चाहे अल्लाह को रखे चाहे ओम को रखे। पहला तो इसका जवाब मदनी साहब दे दें मुझको कि बताओ भाई ये चलेगा या नहीं चलेगा। अजान पर आ जाता हूं। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, अजान की दूसरी लाइन है कि मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई भगवान गॉड पूजा के योग नहीं। ये अजान है कि I bear witness that no god except अल्लाह। और मदनी साहब कह रहे हैं अल्लाह गॉड परमेश्वर एक है। तो भैया मुसलमानों पहले मुझे बता दो ये अजान में कौन से गॉड का जिक्र हो रहा है जिसके लिए ये कहा जाता है कि नो गॉड बट अल्लाह। क्या अजान के हिसाब से अगर हम कोई शक्ल ना माने तो अब हम अजान के हिसाब से ये मान सकते हैं कि अल्लाह के साथ साथ ओम का सजदा हम मुसलमानों पर जायज हो गया? भाषा का फर्क है, अरबी अल्लाह बोलते हैं, भारतीय संस्कृति वाले ओम बोलते हैं। पहले तो मुसलमानों ये बता दो। अब तीसरी बात छोटे वाले मदनी साहब की कि इस्लाम हमारे भारत से आया।
हम्म
आदम अलैहिस्सलाम जब जमीन पर उतरे तो सबसे पहले उन्होंने अल्लाह का घर अल बैत अल हरम, जिसको हम काबा शरीफ मानते हैं, उसकी बुनियाद रखी।
और अल्लाह से कहा ये मैं तेरी इबादत के लिए तैयार कर रहा हूं।
ठीक है,
तो इसका मतलब अगर इस्लाम यहां से आया तो इसका मतलब सुन लीजिए, इसका मतलब काबा शरीफ कहीं हिंदुस्तान में है, अरब में है ही नहीं। किबला हम गलत करते हैं, हज हम गलत जाते हैं। अरे मदनी साहब ने तो इस्लाम को पैदल कर दिया, मुसलमान को नंगा कर दिया, और आप लोग कह रहे हैं सनातनों का का अपमान कर दिया। अरे मुसलमान मेरी मेरी बातों का जवाब तो दे जो मैं पूछ रहा हूं।
नहीं नहीं, लेकिन यहाँ पे सवाल ये भी है, सवाल ये भी है, और ये सवाल मैं रिजवान अहमद आपसे भी इसका जवाब लूंगी। सवाल ये है मुफ्ती मंजूर जियाई कि जरूरत क्या थी इस तरह का स्टेटमेंट देने की? ये जानबूझकर दिया गया स्टेटमेंट है, क्योंकि उन्होंने ये भी कहा हमारी कहाँ घर वापसी कराओगे, उन्होंने ये भी कहा कि बड़े जाहिल हैं वो लोग। कहना क्या चाह रहे थे? धर्म और आस्था में राजनीति का घालमेल करने की कोशिश की क्या?
देखिए आदित्य, नहीं अदिति, इस बात को बहुत बखूबी समझना पड़ेगा। जैसा हमारे रिजवान भाई साहब ने कहा है कि हमें उस जानिब नमाज़ नहीं पढ़ना चाहिए। मैं आपको बताऊं, आदम अलैहिस्सलाम की जो इस ज़मीन पर आना हुआ वो इसी हिंदुस्तान के सरंदीप के जजीरे में आना हुआ और सबसे पहला कदम हज़रत आदम का इसी ज़मीन पर है। आप मनु कहें या आदम हम कहें, बात अलग हो सकती है। आपकी ज़बान पर गॉड कहने वाले खुदा को गॉड कहते हैं जो इंग्लिश में है, खुदा कहने वाले ईरान के लोग फ़ारसी में खुदा कहते हैं जो फ़ारस में बोला जाता है, अरबी में अल्लाह कहा जाता है, हम अल्लाह कहते हैं, परवरदिगार कहते हैं, हम खुदा और माबूद कहते हैं। तो ये अलग अलग भाषाओं में इस्तेमाल हो सकता है, लेकिन उसे कहते हैं जो बिल्कुल हर एक चीज़ से पाक है और बेऐब है, जो खुदा वाहिद है। अब बात यहाँ पर है कि जिस तरीके की भाषाओं का इस्तेमाल हुआ है, अदिति मैं उसी पर आ रहा हूँ, अदिति मुझे आने दीजिए ना,
सर सर सर, मुफ्ती मंजूर जियाई, मुफ्ती मंजूर जियाई, मैं इस्लाम की व्याख्या के लिए नहीं बैठी हूं सर। मैं एक बात मैं मानती हूं, इस देश में सबको अपनी अपनी आस्था का पालन करने का पूरा पूरा हक है।
मेरे सुनिए ना,
डॉक्टर रिजवान अहमद, मैं आगे आपको मंच दूंगी, क्योंकि ये डिबेट यहाँ पर पूरे उस विवाद से जुड़ी है जो arshad madani ने मंच पर कहा। अभी थोड़ी देर पहले LokeshMuni हमारे साथ थे, उन्होंने कहा सब धर्मों के आपने जो रिप्रेजेंटेटिव्स थे, प्रतिनिधि थे, उन्हें बुला लिया और आप उन्हें समझाने लगे। जरूरत क्या थी? उनसे कौन कह रहा था घर वापसी पर बात करने के लिए?
सुनिए ना,
क्यों वो जाहिल का सर्टिफिकेट बांट रहे थे? क्यों उन्हें आरएसएस के प्रमुख वहां पर याद आ रहे थे? मैं ये जानना और समझना चाह रही हूं, जब सद्भावना का आपने मंच रखा तो ये सब बातें करने की जरूरत क्यों महसूस हुई?
ये इस बात की वजाहत अभी अभी उन्होंने दूसरे चैनल पर किया है कि सद्भावना की वजाहत कैसे होती है और सद्भावना का प्रोग्राम कैसे होता है। उन्होंने बाबर भागवत साहब के बारे में क्या कहा, वो सारी बातें उन्होंने वजाहत की है, वो ज़रूर वजाहत देंगे और उनके लोग इस बात की वजाहत देंगे। लेकिन एक बात बहुत वाज़ेह है कि आज आपके सामने ये मनु और आदम का फ़र्क बता ही दीजिए और अपने तमाम पैनलिस्ट से कह दीजिए कि मनु कौन है और आदम कौन है, वाज़ेह हो जाएगा।
मैं
आपसे जो सवाल पूछ रही
आज
बता दूं, मैं
सवाल का
वाज़ेह कीजिए ना, आज
बता दूं
जवाब नहीं दे रहे सर।
चैनल है, पूरी दुनिया आपके चैनल को देख रही है।
हाँ हाँ, पूरी दुनिया मेरे चैनल को देखती है, मुझे भी देखती है, मुझे पता है, लेकिन आप मुझे ये तो बताएं, आप मुझे ये तो बताएं जो कोर क्वेश्चन है, अरे ये धर्मों का इतिहास बताने की जरूरत क्यों महसूस हुई?
जी बिल्कुल, तो बता दीजिए ना आज आदम, आदम अगर,
कोई पूछ रहा था arshad madani से कि आप बताइए सनातन का इतिहास क्या है, पूछा था किसी ने, या एक ट्रेंड बन चुका है ये?
लेकिन नहीं नहीं, सनातन का एहतराम है, सनातन की इज्जत है, इस्लाम की इज्जत है।
यार धर्म और राजनीति, धर्म में राजनीति का छौंक लगाने की आदत पड़ चुकी है आप धर्म गुरुओं को भी, ये माना जाए।
नहीं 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 नहीं, असल मसला यह है कि ये बात बहुत ही वजाहत के साथ मैं कह दूं अदिति कि वहां पर धर्म गुरुओं को बैठाकर इस किस्म की बातों की जरूरत नहीं थी। आपने अपनी ये प्रोग्राम करने थे, आपका स्टेज था, आपने जो बोलना आप बोलें, पूरी आजादी है आपको बोलने की, लेकिन किसी धर्म गुरुओं को बैठा करके ऐसा कहना ये कहीं ना कहीं दिलों को तकलीफ पहुंचाने वाली बात है और इस बात के लिए तलाफी करनी चाहिए मदनी साहब को।
अदिति,
ठीक है, डॉक्टर रिजवान अहमद।
अदिति, दो छोटी छोटी बातें जियाई भाई ने, जियाई भाई ने बड़ी गारंटी से कहा कि आदम अलैहिस्सलाम हिंदुस्तान के इस कोने पे उतरे थे, तो जियाई भाई को फिर यह भी पता होगा कि अबील अलैहिस्सलाम और कबील अलैहिस्सलाम को लेकर वो यहां से काबा, काबा की तामील करने के लिए उस समय जो अरब हुआ करता था या कोई भी नाम हो लाखों साल पहले, ये भी इनको पता होगा वहां क्यों गए, पहली बात ये इनको मालूम होगी।
रिजवान साहब की आवाज नहीं आ रही है मुझसे।
और दूसरा इन्होंने कहा कि आप फर्क बता दीजिए कि मनु, मनु में और आदम अलैहिस्सलाम में क्या फर्क है। कोई फर्क नहीं है। जो अरबी संस्कृति को मानते हैं वो, वो आदम बोलेंगे और जो भारतीय मुसलमान हैं वो मनु बोलेंगे, दोनों एक है। चलिए मेरे साथ बोलिए कि पहला मनुष्य हम भारतीय मुसलमानों के हिसाब से मनु था, खत्म हो गई बात।
ठीक है, मुफ्ती मंजूर जियाई। लेकिन अब भी मेरा सवाल वही है डॉक्टर रिजवान अहमद, जो सवाल मेरा मुफ्ती मंजूर जियाई से था कि इन बातों की जरूरत क्या थी।
देखिए उनके
जब आपने एक सद्भाव का मंच रखा तो आपको सनातन का इतिहास में जाने की जरूरत क्यों महसूस हुई? आप इस्लाम का इतिहास क्यों बताने लग गए? और फिर आप ये क्यों कहने लग गए कि हमें घर वापसी, हमारी कोई घर वापसी क्या कराएगा, जाहिल का सर्टिफिकेट वो क्यों बांटने लग गए? इसीलिए बार-बार मैं ये पूछ रही हूं, इसके पीछे ये, ये आदत है या शरारत है? ये जोड़ रहे थे या तोड़ने का काम कर रहे थे? ये सवाल मैं बार-बार इसलिए उठा रही हूं। पहले मुफ्ती मंजूर जियाई आपका जवाब, उसके बाद डॉक्टर रिजवान अहमद।
देखिए बहुत ही वाज़ेह है, ये बहुत ही वाज़ेह है कि हिंदुस्तान में हम जीते हैं और कॉन्स्टिट्यूशन ने इस बात की आज़ादी दी है कि हमें क्या कहना है, क्या बोलना है। स्टेज हमारा है, मुल्क हमारा है, लोग हमारे हैं, सब अपनों के बीच में हम अपनी बातें कर रहे हैं। अपने इतिहास बताना, अपने लोगों के बारे में कहना, ये कोई बुरी बात तो नहीं है। अपने दीन के बारे में, अपने धर्म के बारे में, अपने लोगों को राह रास्त पर लाने के तरीके बताना, ये बुरी बात नहीं है। ये कॉन्स्टिट्यूशन ने भी आज़ादी दी है, हर एक को अपने अपने अख्तियारात है।
अब ऐसी सूरत हाल में उनका प्रोग्राम है, उन्होंने किस तरीके से किया ये सबके सामने वाज़ेह है और सारी मीडिया के सामने उन्होंने बोला है, तो इसकी वजाहत वो ज़रूर खुद देंगे। लेकिन एक बात बहुत ही सिंपल है कि अपने धर्म के प्रचार प्रसार की इजाजत हमें देता है ना धर्म।
नहीं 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 सर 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 सुनिए ध्यान से, मुफ्ती मंजूर जियाई सुनिए सुनिए ध्यान से सुनिए। अभी आपने एक मुद्दा उठाया है ना, आपने एक मुद्दा उठाया कि भाई मैंने आपसे पहले ही कह दिया था कि किसी को भी अपनी मान्यता के अनुसार अपने धर्म को, अपने रिलीजन को प्रैक्टिस करने का, उसका पालन करने का अधिकार है सर, बिल्कुल है वो अधिकार। किसने छीना वो अधिकार? वो अधिकार छीन का रहा है। लेकिन मैं पब्लिक प्लेटफॉर्म पर बैठकर, सुन लीजिए, सुन लीजिए सर, सुन लीजिए, मेरी बात पूरी होने दीजिए।
फिर आप कदगन क्यों लगा रही है कि क्या बोलना चाहिए क्या नहीं बोलना चाहिए अदिति जी?
आप बात को बहुत गलत दिशा में ले जा रहे हैं सर। सवाल इसलिए उठ रहा है क्योंकि वो किसी बंद कमरे में नहीं कह रहे थे, वो एक पब्लिक प्लेटफॉर्म पर कह रहे थे जहां पर दूसरे धर्मों के अनुयायी, रिप्रेजेंटेटिव्स, प्रतिनिधि मौजूद थे, जिनके धर्म की तारीख को लेकर अलग दावे हैं और अलग मान्यताएं हैं।
अदिति मैं तो आपसे बहुत ही सिंपल और सरल भाषा
इसलिए ये सवाल उठ रहा है। और ये इतना हल्का सवाल नहीं है मुफ्ती मंजूर जियाई जितना आप इसे बनाने की कोशिश कर रहे हैं।
और उन तमाम मान्यताओं का ख्याल रखा जा रहा था। नहीं नहीं अदिति, अदिति जी आप ये समझें कि हर एक को अपने अपनी बातें रखने का पूरा इख्तियार था और अपने अपने मुद्दों को वहां पर रखना चाहिए था और सारे रिप्रेजेंटेटिव ने अपनी बातों को बहुत ही खुले लफ्जों में रखा, किसी ने उस पर उंगली नहीं उठाई है।
अच्छा, तो आपको जैन मुनि जो नाराज होकर चले गए वो आपने नहीं देखा?
अगर मदनी साहब ने वजाहत के साथ अगर उनकी बातें समझने में गलती हुई है तो उस वजाहत को सामने लाना चाहिए।
अभी थोड़ी देर पहले थे LokeshMuni हमारे साथ, उन्होंने ये कहा कि जब मैं मंच से नीचे उतर आया, अभी उन्होंने कहा ये, जब मैं मंच से नीचे उतर आया तो मेरे साथ बदसलूकी की गई।
जी
उन्होंने तो ये भी आरोप लगाया है, उन्होंने तो ये भी आरोप लगाया है। डॉक्टर रिजवान अहमद आपको जवाब देना चाह रहे हैं, पहले उनका जवाब ले लीजिए, वापस आपको मंच दे रही हूं।
देखिए तो कैमरा आपका उन्हें आपका कवर कर रहा होगा कैमरा।
डॉक्टर रिजवान अहमद।
अदिति जी, अभी जियाई भाई ने कहा कि यहाँ का संविधान है। मैं अब संविधान की बात ही नहीं कर रहा, क्योंकि जो बात arshad madani साहब ने छेड़ दी है वो तो संविधान से लाखों साल पहले की है। और आपने कहा कि ये बोला क्यों, मैं ये भी भूल जाता हूं। मैं तो एक साधारण सा सोशियो रिलीजियस कमेंटेटर हूं। मेरी पहली बात का मदनी भाई ने जवाब, जियाई भाई ने जवाब नहीं दिया। जब उनको पता था कि आदम अलैहिस्सलाम भारत में उतरे, तो फिर इनको ये भी तो पता होगा ना, अबील अलैहिस्सलाम, कबील अलैहिस्सलाम अपने बच्चों को लेकर और बीबी हव्वा को लेकर वो अरब की तरफ क्यों गए और कब गए, ये भी पता होगा इनको, जाहिर सी बात है। और दूसरी बात, अगर हम अल्लाह किसी जुबान का मोहताज नहीं है, भारत में जो पहली भाषा जन्मी वो जन्मी संस्कृति, अरब में जन्मी अरबी। अब छोटे मदनी साहब ने कहा भारत मुसलमानों का पहला मुल्क था, तो पहले तो मदनी साहब ये कहें कि हमारी पहली भाषा संस्कृत थी, अरबी नहीं थी। कुरान शरीफ को संस्कृत में लिखो, अरबी में मत लिखो। और सबसे बड़ी बात मुझे ये बता दो कि अल्लाह अकबर की जगह क्या मुसलमान परमेश्वर महान है बोलने को तैयार है? अल्लाह की भी शक्ल नहीं, परमेश्वर की भी शक्ल नहीं। अब जियाई भाई बोलेंगे परमेश्वर महान है और मेरे साथ बोलेंगे, क्योंकि मदनी साहब ने कहा है अल्लाह और ओम एक है और दोनों की शक्ल नहीं है, दोनों हवाएं हैं। तो आइए दोनों हम मिलके ओम बोलते हैं। मदनी साहब ने तो हमें सर्टिफिकेट दे ही दिया ओम बोलने का।
मुफ्ती मंजूर जियाई, आपका जवाब।
अदिति जी अगर बोलने मुझे बोलने की इजाजत दें, बहुत ही वजाहत के साथ कह दूं, बहुत वजाहत के साथ कह दूं, उनकी आवाज़ तो नहीं पहुंच रही मुझ तक, लेकिन जितना मैं सुन सका हूं मैं बता रहा हूं।
तीन सवाल पूछे उन्होंने आपसे।
बहुत ही वाज़ेह लफ्ज़ों में कहना चाहूँगा मेरे भाई को कि जिस तरीके से किसी की कोई जिनका वजूद नहीं, जिनका जिस्मानी हैसियत नहीं, जिनके हाथ नहीं, जिनके पैर नहीं, वो खुदा जिसको अल्लाह ने कुरान में फरमाया अल्लाह नूरुस समावाति वल अर्द, वो अल्लाह जो ज़मीन और आसमान का नूर है वो हर जगह मौजूद है, आपके दिलों में, हमारी आंखों में, आपके जहनों में और हमारे जिस्मों में, हर जगह वो अला कुल्ली शैइन कदीर, हर जगह पर वो कुदरत रखने वाला है।
ओम ने फरमाया, ओम ने फरमाया, अल्लाह ने नहीं, ओम ने। हम भारत के मुसलमान हैं, हम ओम बोलेंगे, ओम ओम
तो मैं आपको बताऊं कि आप उसे जिस नाम से पुकारे वो ज़रूर सुनता है।
ओम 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 बोलिए, ओम बोलिए,
अल्लाह के अलग अलग नाम कुरान में आए हैं, अल्लाह तबारक व तआला के नाम अहादीस में आए हैं और निन्यानवे नाम तो अलग अलग आए हैं और मुफस्सिरीन ने एक हज़ार नाम से ज़्यादा पुकारा है।
मुफ्ती मंजूर जियाई, वो जो सवाल
आप ओम बोलिए ना, वो
और वो जो
उठा रहे हैं, सुन लीजिए
निन्यानवे नाम
अल्लाह को एक
प्लीज।
भूलिए,
समझता है, अल्लाह
डॉक्टर रिजवान अहमद जो सवाल उठा रहे हैं वो ये कह रहे हैं
आप ओम बोलिए।
आपकी आवाज़
maulana arshad madani के स्टेटमेंट के बाद अब आप ओम बोलने के लिए तैयार हैं? ये उनका सवाल था, जवाब आपका।
सुनिए सुनिए, हमारे भाई रिजवान साहब ने जो पूछा मैं उन्हें बहुत ही वाज़ेह लफ्ज़ों में कह दूं कि जो भाई ओम कह के पुकारना चाहते हैं वो उनको मुकम्मल आज़ादी है, वो ओम कह के पुकारें। हम अल्लाह कह के पुकारना चाहते हैं तो हमें भी अल्लाह कह के पुकारने दिया जाए, इसमें किसको एतराज़ हो सकता है?
एक काउंटर, एक काउंटर, एक काउंटर।
बोलिए बोलिए डॉक्टर रिजवान अहमद, रखिए अपनी बात।
अदिति रिजवान भाई की आवाज़ नहीं आ रही है।
डॉक्टर रिजवान अहमद तक इस वक्त हमारी आवाज़ नहीं पहुंच पा रही है, उनके साथ दोबारा से कनेक्ट करेंगे। हमारे साथ अ, अली कादरी हैं, मौलाना अली कादरी। जो सवाल यहाँ पर अभी डॉक्टर रिजवान अहमद उठा रहे थे, उन्होंने ये कहा maulana arshad madani के बयान के बाद मुसलमानों को ओम कहने में तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। आप इससे इत्तेफाक रखते हैं?
देखिए अदिति जी, सबसे पहली बात तो यह है कि वो ख्याल maulana arshad madani का है और maulana arshad madani साहब ने कल की जो सभा में कहा, हम तो उससे सहमति नहीं है, क्योंकि किसी और धर्म के लोगों को एक मेहमान के तौर पर बुलाना और फिर बुला के उनके धर्म को नीचा बताना या उनको गलत बताना, ये इस्लाम और इस्लाम की तालीमात के खिलाफ है। रहा सवाल, उन्होंने कहा कि ओम अल्लाह एक है, तो उनका कहना यह मकसद था कि आप जिसको ओम कहते हैं हम उसको अल्लाह कहते हैं, तो ये उनका अपना जाती ख्याल है। ये सवाल उनसे ही कर लिया जाए तो बेहतर होगा। क्या वो ओम कहने में उनको कोई आपत्ति है या नहीं है? हम तो अपने स्टैंड पर कायम है, हम अल्लाह ही कहते आए हैं, कहते हैं और अपने आखिरी दम तक अल्लाह ही कहेंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है।
लेकिन ये इस तरह की बातों की जरूरत क्या थी?
ये क्या धर्मों की प्रतियोगिता या प्रतिस्पर्धा चल रही थी वहाँ पर कि मौलाना अरशद मदनी भावनाओं में बह गए और ये कह दिया?
देखिए मैडम, ना ना, देखिए मैडम, ये बात तो मैं पिछले एक साल से कह रहा हूँ कि ये एक स्क्रिप्ट है, किसी ना किसी तरीके से भारत में एक विवाद पैदा करना। ये काम जो है कुछ हिंदू समाज से भी किया जाता है, ये काम कुछ मुस्लिम समाज के लोगों की जानिब से भी किया जाता है। किसी तरीके से हर दो समुदाय में भिड़ाते रहे, लोगों को लड़ाते रहे, एक नया शोशा छोड़े।
नहीं तो किसकी साजिश है? आप जब ये बातें कर रहे हैं तो किसकी साजिश है? आपको पता होगा किसकी साजिश है। जब ये आरोप आप लगा रहे हैं तो किसकी साजिश है?
नहीं देखिए मैडम, ये हाँ, मैं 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 खुला कह रहा हूँ कि ये वोट बैंक की राजनीति है, खुली खुली बात है कि ये वोट बैंक की राजनीति है। कभी किसी के खिलाफ बोलो, कभी किसी के खिलाफ बोलो और दोनों समुदाय को जुदा रखो, कभी इनको मिलने मत दो ताकि इनके अपने मकसद में इनको कामयाबी होते जाए।
अरे तो मौलाना अरशद मदनी पॉलिटिकल पार्टी के नेता हैं।
अरे madam, maulana arshad madani political party के नेता नहीं है तो जमीयतुल उलमा के लोग जो है फिर आरएसएस के दफ्तर क्यों गए थे? क्या हासिल करने के लिए गए थे आरएसएस के दफ्तर को? आज कौम को बेवकूफ बना रहे हैं बैठ के डाइस पर, रामलीला मैदान पर बड़ी बड़ी बातें करते हैं, तो फिर क्या जरूरत थी आरएसएस के दफ्तर पर जाने के? इनको क्या मफाद था इनका वहां पर गए ये लोग? अरे बहुत सारी बातें हैं मैडम जो कौम को बेवकूफ बनाते हैं।
ठीक है, चलिए डॉक्टर रिजवान अहमद हमारे साथ हैं, उनसे जवाब ले लीजिए। डॉक्टर रिजवान अहमद ये कह रहे हैं जिसे ओम से बुलाना हो, जिसे ओम कहना हो वो ओम कहे, हम अल्लाह ही कहेंगे।
जी, अभी इसका, अभी इसका भी जवाब दे देता हूँ। छो, छोटे मदनी साहब ने साफ बोल दिया है कि इस्लाम मुसलमान कहीं बाहर से नहीं आया, इस्लाम का मुसलमान का पहला मुल्क भारत है। तो पहले तो यह कहना शुरू करो कि हमारी पाक मुकद्दस जगह भारत है और अब इस्लामी नजरिए से अरब नहीं है, पहली चीज। या साफ बोलो कि मदनी गलत बोल रहे हैं, पहली बात। दूसरी बात, अगर हमारा इस्लाम भारत से जन्मा, हम मानते हैं कि हम प्रभु राम को सजदा नहीं करेंगे, हम मूर्ति।
ये जो सवाल उठाया अभी डॉक्टर रिजवान अहमद ने, इस पर जल्दी से मौलाना कादरी मैं आपका जवाब चाहती हूँ।
मैडम, हम ये जरूर कहते हैं कि हजरत आदम विशाल भारत के हिस्से में जन्नत से उतारे गए थे, ये इस्लाम की मान्यता है। और इस्लाम की मान्यता ये भी है कि हजरत आदम इस्लाम और मुसलमान थे, ये भी इस्लाम की मान्यता है, लेकिन हम किसी पर थोपते नहीं है। हर धर्म की एक मान्यता होती है, लेकिन हमारे लिए जो मुकद्दस मकाम की बात जो रिजवान साहब कह रहे थे, वो मुकद्दस मकाम मदीने मुनव्वरा है, वो मुकद्दस मकाम बैतुल्लाह शरीफ काबे शरीफ है। लेकिन हिंदुस्तानी होने की हैसियत से हम इस धरती पे पैदा हुए हैं, इस धरती का अनाज उगा हुआ हम खाते हैं, तो इस वतन की मट्टी से मोहब्बत है, मोहब्बत रखेंगे और इसी मट्टी में एक दिन दफन भी हो जाएँगे। लेकिन रहा सवाल कि ये जो धार्मिक आस्थाओं के ऊपर जो वार किया जा रहा है, maulana arshad madani का जो काम था, मैं उसकी तायीद कतई तौर पे नहीं कर सकता।
और जो जैन के जो धर्म के जो गुरु है उन्होंने जो अपना एहतजाज दर्ज किया बिल्कुल बजा है। अगर मुझे कोई और धर्म वाले बुलाकर अतिथि बनाकर बिठाएँगे और ये कहेंगे कि इस्लाम में ये गलती है, इस्लाम फला मजहब है, तो मैं भी बर्दाश्त नहीं करूँगा, क्योंकि मुझे बुलाया गया और मुझे नीचा दिखाने की कोशिश है। तो मैं यहाँ कोई arshad madani साहब को डिफेंड करने के लिए नहीं बैठा हूँ। लेकिन रहा सवाल कि ये जो काम हो रहा है कि आप अब ओम बोलो, arshad madani साहब ने कहा, तो arshad madani साहब का जुमला कोई कुरान और हदीस नहीं है जो वो बोलेंगे हम बोलेंगे। हम अल्लाह बोले थे, अल्लाह ही बोलेंगे, भले उन्होंने किस नजरिए से कहा है वो उनसे सवाल कर लीजिए आप।
लेकिन उसके पीछे जो सियासत है या उनके इस वक्तव्य के पीछे, उनके इस बयान के पीछे जो मंशा है, जो मकसद है, ये आदत है या शरारत है, ये सारे सवाल उठेंगे ना मौलाना कादरी, ये सारे सवाल उठेंगे और ये सवाल यहाँ पर उठाए जा रहे हैं।
देखिए मैडम, मैं तो आप, मैं तो आपसे
जल्दी से कमेंट ले लेते हैं मुफ्ती मंजूर जियाई का।
देखिए, एक बात बहुत अहम है कि आपने जिन्हें बुलाया है अपने मेहमानों की ताज़ीम और तकरीम का ख़ासा ख्याल रखना चाहिए। रसूलुल्लाह की तालीम है कि अपनी ज़बान से, अपने किरदार से, अपने कैरेक्टर से भी किसी को तकलीफ़ नहीं पहुंचनी चाहिए। और आपने जो अभी बताया कि लोकेश जी महाराज को नीचे उतरने के बाद उनके साथ कुछ बेइज्जती हुई है, तो मैं पूरी दुनिया के तमाम लोगों की तरफ से और जिन लोगों ने गलत उनके साथ अगर कुछ किया है तो मैं भी तलब, तलाफ़ी ज़रूर करूंगा। मैं ज़रूर अभी LokeshMuni जी से बात करूंगा, मेरे बहुत अजीज़ भी है वो, और जितने भी वहाँ पर सुशील जी महाराज थे मैं भी उनसे भी गुफ्तगू करूंगा। आखिर यह क्या वजह हो गई कि लोगों ने आपके साथ बदतमीज़ी की। मैं इन तमाम बदतमीज़ियों का खंडन भी करता हूँ और जिन लोगों ने उनके साथ गलत व्यवहार किया है ये बिल्कुल नहीं होना चाहिए। ना ये हमारा इस्लाम, ना ये हमारा धर्म, ना ये हमारा अखलाक सिखाता है कि किसी के साथ बदतमीज़ी की जाए। और वो जब हमारे मेहमान होते हैं तो मेहमान की ताज़ीम करना तो ये हमारे रसूल की आदत है और सुन्नत भी है।
नहीं, लेकिन ये जो maulana arshad madani का ज्ञान है धर्मों को लेकर, उन्हें दुरुस्त करने की तो जरूरत है ना, और जो उन्होंने किया है क्या इस पर उन्हें माफी नहीं मांगनी चाहिए?
देखिए, अपने मेहमानों के साथ जो बदतमीज़ी उन्होंने की है या उनकी ज़बान से अगर किसी को तकलीफ पहुंची है तो बिल्कुल माफ़ी मांगनी चाहिए और बार-बार कहता हूँ माफ़ी मांगनी चाहिए। अपने मेहमानों का को तज़लील करना या उनके दिलों को दुखाना ये हमारा इस्लाम का शेवा नहीं है।
ठीक है, दिल दुखाया नहीं जाना चाहिए, लेकिन जब इस तरह का बड़ा आयोजन और उसमें दूसरे धर्मों के प्रतिनिधि मौजूद हों और वहां पर धर्मों की तारीख याद दिलाई जाए और अपने हिसाब से, अपनी सुविधा के हिसाब से दावे किए जाएं, तो सवाल उठते हैं और वो सवाल उठ रहे हैं। मौलाना कादरी, एक बड़ा सवाल जो इस स्टेटमेंट के बाद से बार-बार उठा है वो ये कि ये सद्भावना के लिए आयोजन था, ये सर्वधर्म समभाव की बात यहाँ पर की जा रही थी, लेकिन इससे जोड़ने का कहाँ, इससे तो तोड़ने का ही काम हुआ ना। बड़ी बड़ी संख्या में लोगों का जो सेंटिमेंट था, लोगों की जो भावनाएं थी, वो हर्ट हुई हैं।
मदनी, जो arshad madani साहब के भतीजे हैं, उन्होंने बहुत सारी बातें कही थी और उन्होंने वहां पर हमारे मोदी जी, प्रधानमंत्री जी के बहुत सारी बातों को उन्होंने सराहा भी था और आरएसएस से जो हमारी कोई दुश्मनी नहीं है, उन्होंने ये भी कहा था। तो ये बातों को भी तो आप लोग लीजिए ना कि देखिए, मैं ये कह रहा हूं कि maulana arshad madani साहब ने जो कहा,
अच्छा, और arshad madani जाहिल किसे बता रहे थे?
नहीं देखिए, मैं उनकी तकरीर से मुतमईन नहीं हूं, मैं आपसे फिर एक बार कह रहा हूं, लेकिन arshad madani साहब का एक उम्र का एक ऐसे हिस्से में है कि उनको तो पहले इतनी बड़ी जिम्मेदारी लेनी नहीं चाहिए, क्योंकि एक एज के बाद एक आदमी क्या बोलता है उसकी दिमाग का और उसकी जबान का कनेक्शन जरा कमजोर हो जाता है, क्योंकि वो बोलने के आदी है। मैं उनसे सहमत नहीं हूं, वो एक एज के ऐसे हिस्से में है, लेकिन उनके जुमले को लेकर के आप सारे हिंदुस्तान के मुसलमानों को जोड़ देंगे और सारे मुसलमानों को उस कटघरे में खड़ा कर देंगे, ये बात कतई गलत है।
नहीं नहीं, कटघरे में कोई किसी को खड़ा नहीं कर रहा है।
क्योंकि मुसल
एक सेकंड, आपको ये गलतफहमी कहाँ से हो गई है कि मुसलमानों को यहाँ कटघरे में खड़ा किया जा रहा है?
ना ना सुनिए मैडम, जब ना ना देखिए, जब arshad madani
मौलाना arshad madani के स्टेटमेंट को लेकर बात हो रही है, जो वो दावे कर रहे हैं, जो वो क्लेम कर रहे हैं, उस पर डिस्कशन हो रहा है सर।
अर्श
इसमें देश का मुसलमान, सारे मुसलमान कहाँ से आ गए सर?
हाँ बिल्कुल, सुनिए सुनिए, जब एक कम्युनिटी के कम्युनिटी के किसी एक जब आदमी को टारगेट किया जाता है तो इनडायरेक्टली सारी कम्युनिटी को टारगेट किया जाता है, इनडायरेक्टली वे में सारी कम्युनिटी को डायरेक्ट हो रहा है।
किसने कटघरे में खड़ा कर दिया सर? ये आपकी अंडरस्टैंडिंग हो सकती है सर, ये आपकी समझ हो सकती है, लेकिन सवाल पूछना टारगेट करना नहीं होता कम्युनिटी को।
ना ना ना, देखिए, ये माजी में, माजी में भी तो, माजी में भी तो देखा गया ना।
No no, let me make it very clear, मुझे बहुत स्पष्ट शब्दों में आपको ये क्लियर करना है, क्योंकि मुझे नहीं लगता दर्शकों को ये कंफ्यूजन होगी कि यहाँ पर कम्युनिटी को टारगेट किया जा रहा है। हर स्टेटमेंट यहाँ पर, हर बात जो कही गई है वो maulana arshad madani के स्टेटमेंट पर आधारित है।
देखिए
आपको यहाँ पर कहां से कम्युनिटी को टारगेट करना दिखाई दे रहा है मौलाना कादरी?
मैंने देखिए, अभी आप, अभी आपके पैनलिस्ट ने कहा कि arshad madani ने कहा कि ओम अल्लाह एक है, तो क्या आप ओम कहेंगे? तो ये किसको टारगेट हो रहा है? सारी कम्युनिटी को हो रहा है ना मैडम।
नहीं नहीं, तो आप उसमें सवाल पूछ रहे हैं, वो अगर उन्होंने सवाल पूछा आप जवाब दे दीजिए।
अरे अरे आप arshad madani, हाँ
और जिनकी आप बात कर रहे हैं, जिनकी आप बात कर रहे हैं, आप कह रहे हैं वो कम्युनिटी को टारगेट कर रहे हैं, डॉक्टर रिजवान अहमद कम्युनिटी को टारगेट कर रहे हैं, आप ये कह रहे हैं।
यकीनन है, यकीनन है। देखिए, arshad madani साहब ने जब बात की तो अगर रिजवान अहमद साहब में है तो वो कॉल करके arshad madani से पूछे ना, maulana arshad madani को कॉल करे, वो उनसे बात करे वो।
अच्छा, तो आप भी यहाँ अपनी ओपिनियन रखने आए हैं, आप भी आए हैं ना यहाँ ओपिनियन रखने सर, आप भी मौलाना arshad madani से फोन पर ही बात कर लेते।
मैं रख रहा हूं ना मैडम।
और जो आप कह रहे थे इसके पीछे राजनीतिक साजिश है, इसके पीछे पॉलिटिकल प्रोपेगेंडा है, आप ये सब बातें फोन पर कर लेते, लेकिन आप आए हैं ना बात करने के लिए सर।
ना ना सुनिए मैडम, राजनीतिक साजिश तो 100% है। ना ना देखिए, मैं आप, मैं आपके चैनल, सुनिए सुनिए सुनिए
इस देश में डेमोक्रेसी है ना सर, मौलाना कादरी, इस देश में डेमोक्रेसी है ना, सबको अपने विचार रखने की आजादी है। अभी थोड़ी देर पहले मुफ्ती मंजूर जियाई मुझे बता रहे थे कि इसमें दिक्कत क्या है, मेरा कॉन्स्टिट्यूशन मुझे ये राइट देता है, हालांकि उसमें जो पाबंदियां हैं उनका जिक्र उन्होंने नहीं किया।
सुनिए सुनिए, देखिए,
लेकिन मैं आपसे जो कह रही हूं, मैं आपसे जो कह रही हूँ कुल मिलाकर ये कह रही हूँ कि एक पैनलिस्ट को टारगेट करने के बदले जो आपसे सवाल पूछ रही हूँ उसका जवाब आप मुझे दीजिए।
नहीं नहीं अदिति, अदिति जी सुनिए, सुनिए अब आप, मैं आपसे कह रहा हूं कि मैं आपके चैनल के माध्यम से हिंदुस्तान के वो सारे मुसलमानों को ये बात समझाना चाहता हूं जो आज तक के इन लोगों के पीछे बेवकूफ बनते आए। देखिए, मैंने कहा ना कि मैं maulana arshad madani के बयान से कतई तौर पर सहमत नहीं हूं, इसीलिए नहीं हूं क्योंकि वहां पर कोई और धर्म के लोगों को बुलाकर आप इस किस्म की गुफ्तगू करके एक विवाद उन्होंने पैदा कर दिया। ये बात को हम मानते हैं और राजनीति इसलिए कह रहा हूं कि ये लोग आरएसएस के दफ्तर पे भी गए थे ना मैडम, जाकर के मिलकर आए थे। जब आपको वहां तक जाना था तो फिर ये सारी बातें यहां क्यों करें आप? तो इसलिए बात समझने आ रही है कि ये सिर्फ और सिर्फ हिंदुस्तानी मुसलमानों को बेवकूफ बनाने की एक मशीन है जो काम कर रहा है।
अब आप बहुत ही कंफ्यूज हैं मौलाना कादरी, अब आप बहुत ही कंफ्यूज हैं।
लेकिन मैं कंफ्यूज नहीं हूं।
एक तरफ आप कह रहे थे कि maulana arshad madani, arshad madani जो हैं वो देश के मुसलमानों के रिप्रेजेंटेटिव नहीं हैं, फिर आपने कहा ये तो इस तरह की बातें करके तो मुसलमानों को टारगेट किया जा रहा है, arshad madani के स्टेटमेंट पर अगर बात हो रही है।
अरे सुनिए, अरे।
अब आप ये कह रहे हैं कि नहीं, उनको तो आरएसएस के ऑफिस नहीं जाना चाहिए था, तो आप कई सारी बातें एक साथ कर रहे हैं। वैसे थोड़ी देर पहले हमने जैन धर्मगुरु LokeshMuni से बात की है और क्या कुछ मंच पर हुआ था, उन्होंने क्या कहा है सुन लीजिए आप।
आप राम को नकार रहे हो, आप शिव को नकार रहे हो, आप अपने आप को प्राचीन बनाने के लिए कहानियां गढ़ रहे हो। क्या ये हमारी प्राचीन सनातन परंपरा, हमारी प्राचीन महान जैन बौद्ध परंपरा, सिखों का बलिदान, ये उसको नकारना नहीं है, ये अपमान नहीं है। और उसके बाद जब मैं मंच से उतरता हूँ, जिस तरह से वो एक छह फुट से लंबा व्यक्ति उचक उचक करके मेरे ऊपर आ रहा था, क्या मेहमानों के साथ ऐसा किया जाता है? ये ऐसा नहीं होता है। हम घर आए मेहमान का सम्मान करते हैं, क्यों नहीं अब तक उसका खंडन आया? मैं पूछता हूं, अगर ऐसा ही है तो क्यों नहीं खंडन आया कि इस तरह का व्यवहार नहीं? हमने तो मदनी साहब को धैर्य से सुना, शांति से सुना, हमने उनके वक्तव्य में कोई खलल नहीं डाला, हम अपनी बात कहे और जिसे सहमत नहीं थे हम वहां से।
आपसे क्या कहा गया? तो आपने सुना यहाँ पर LokeshMuni क्या बता रहे हैं कि क्या कुछ हुआ। उन्होंने कहा कि हमारे इष्ट का अपमान किया गया और ये अपमान नहीं किया जाना चाहिए था। मुफ्ती मंजूर जियाई आपने भी सुना और साथ ही उन्होंने दुर्व्यवहार का भी जिक्र किया। मुझे लगता है आपको क्लैरिटी मिल गई होगी।
नहीं, बिल्कुल, अगर गुरु जी ने इस तरीके की बातें रखी हैं LokeshMuni जी ने, और LokeshMuni जी बहुत ही सम्मानित व्यक्तियों में से हैं और बड़ी शख्सियत हैं, और उनके साथ अगर इस तरीके का व्यवहार हुआ है तो फौरी तौर पर इंतज़ामिया को चाहिए कि उस पर माफ़ी मांगे और इसका क्लेरिफिकेशन दें कि आखिर वो कौन लोग थे जिन्होंने उनके साथ बदतमीजियाँ की हैं। एक बात, और बात जहाँ तक है किसी के अपमान की, तो वहाँ पर धर्म के किसी धर्म का अपमान नहीं हुआ है। उस video को बार-बार आप सुने। एक बात ज़रूर वहाँ पर हुआ है कि हमारे अतिथियों का, मेहमानों के साथ में बदतमीजियाँ ज़रूर हो गई हैं, तो इसके लिए माफ़ी मांगना चाहिए। लेकिन बात मनु और आदम की है तो ये क्लियरिटी होनी चाहिए कि मनु कौन है और आदम कौन है। और बात शिव जी की है, बात राम जी की है, तो बात राम जी की है तो उस पर कोई मुसल्लम हकीकत है, इसमें किसी को एतराज़ नहीं है।
अच्छा, तो बस इतना बता दीजिए आप मुझे, एक छोटी सी बात बता दीजिए, आप बार बार आदम और मनु पर जा रहे हैं तो आप ये मानते हैं कि अल्लाह और ओम एक है? हाँ या ना में बता दीजिए बस मुझे।
नहीं नहीं, देखिए बहुत वाज़ेह है ना, जो लोग ओम उस, उसको कहते हैं जो निरंकार है, तो यकीनन है कि वो सही कह रहे हैं, और जो अल्लाह कहते हैं, जो कहते हैं जो किसी का वो सबका माबूद है, वो उसका कोई बेटा नहीं, उसके कोई हाथ नहीं, वो सबका एक है।
तो अभी आपसे कह रहे थे डॉक्टर रिजवान अहमद, फिर आप ओम बोलना शुरू कर देंगे, आप ओम बोलने लगेंगे? अभी यही पूछ रहे थे ना आपसे डॉक्टर रिजवान अहमद,
देखिए वो वो कहेंगे जो भाई जो भाई जो भाई हमें बहुत अच्छी तरीके से अपने नहीं नहीं वो अपने अकीदे के एतबार से ओम कहते हैं, हम अपने अकीदे के एतबार से अल्लाह कहते हैं।
अगर दोनों एक हैं तो क्या फर्क पड़ता है?
कोई अपने अकीदे के एतबार से गॉड कहता है, कोई अपने अकीदे के एतबार से खुदा कहता है, उसके उस पर एतराज कैसे हो सकता है, उस पर कैसे पूछा जा सकता है?
जवाब लीजिए आप इस पर डॉक्टर रिजवान अहमद, डॉक्टर रिजवान अहमद से जवाब ले लीजिए।
अदिति अदिति अदिति, एक सवाल मेरे तरफ से जरा पूछ लीजिए और जवाब का इंतजार करिएगा। देखिए इधर उधर ना जाने दीजिएगा किसी को। बार बार जियाई भाई पूछ रहे हैं मनु कौन है, आदम कौन है, मनु कौन है, आदम कौन है। चलिए मनु की, मनु देव की हम बात ही नहीं करते, हम सिर्फ आज आदम अलैहिस्सलाम की बात करेंगे। जियाई भाई धर्मगुरु हैं, मैं तो धर्मगुरु नहीं हूं और आप तो सनातनी हैं। आप पूरे सबको आज जियाई भाई कुछ छोटी छोटी बातें बताएंगे जो उनको पता होंगी। आदम अलैहिस्सलाम भारत में कब उतरे, कहां उतरे, और यहां से चलते चलते अपने कबीले के साथ, बीबी हव्वा के साथ वो अरब कब गए, ये तो आपको पता होगा ना। चलिए ये तीनों बातें बता दीजिए, छोड़िए मनु कौन है, आदम का बताइए, बताइए
अरे रे रे रे, अब हजरत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से निकाला गया, सबसे पहले उस ज़मीन पर आए और सबसे पहले आदमी आदम जब ज़मीन पर आए तो जजीरा सरंदीप था और हिंदुस्तान था, और यहाँ से वो अकेले चलते हुए अपने रब की तलाश में, अपने माफ़ी और तलाफ़ी के लिए यहाँ से जिद्दा और मक्का पहुंचे और अरफात के मैदान में हजरत हव्वा और हजरत आदम की मुलाकात हुई।
बताइए कब आए, कब आए, कब आए, अरे कब आए भाई, अरे कब आए,
जब सबसे पहले आदमी बनाए गए इस जमीन पर, सबसे पहले जब लाया गया, अरे भाई जब इस जमीन पर सबसे पहले लाया गया
अरे कब आए भाई बताइए तो, कब आए और अरब कब गए? अरे अरब वो कब गए?
जी,
उनका सवाल यह है कि वो जमीन पर कब आए और फिर वो अरब कब गए अपने कबीले के साथ, यही तो सवाल पूछ रहे हैं वो तब से आपसे।
हाँ देखिए ये, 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 यही बात मैं आपको वाज़ेह कर दूं, जब सबसे पहले इस जमीन पर हजरत आदम को भेजा गया तो इस जमीन पर आए और अपने रब को तलाशते हुए, अपने दुआओं के लिए, अपने अपने तलाफी के लिए वो दुआएं करते रहे, हर इबादत करते रहे और इबादत करते करते वो ढूंढते हुए अपने रब की तलाश के, जब सबसे पहले आदम, तो मैं उनसे ये कहूंगा कि पूछिए कि मनु जब आए, जब तारीख वो बताए, उसी मनु की आने की तारीख के बाद वो यहां से लेकर के
अरे कब आए यही तो उनका सवाल है, वो इस बात से थोड़े इनकार कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कब आए, उनका सवाल ये है आपसे।
अरे आप ही तो आ, अरे भाई
मक्का की तरफ गए।
जी।
इसका मतलब आपको ये नहीं पता आदम अलैहिस्सलाम कब आए, बात खत्म हुई।
नहीं नहीं, ये ये क्या बात हो गई? आप तो हजरत आदम पर यकीन रखने वाले लोग तारीख और दिन और जब जमीन, इस जमीन पर ना तारीख बनी बनाई गई थी, जब इस जमीन पर ना दिन और अय्याम तय किए गए थे, हजरत आदम का वजूद होना और फिर यहां से लेकर के मक्का की तरफ जाना, ये हमारी किताबों की रिवायात है।
अच्छा, तो मदनी भाई आप तो जियाई भाई आपका मतलब ये है, आपका मतलब ये है आज कि आदम अलैहिस्सलाम जब इस जमीन पर आए तो भारत की जमीन पर उनको अल्लाह नहीं मिला, वो अल्लाह को ढूंढते ढूंढते अरब चले गए, ये मतलब है आपका?
नहीं नहीं, आप बहुत गलत तरीके से इस बात को कह रहे हैं। आप ये समझ लें, हजरत हव्वा और हजरत आदम को दो अलग अलग जजीरों पे उतारा गया और हजरत आदम और हव्वा की मुलाकात उस मक्का में हुई जिसे मैदान अरफात कहते हैं।
क्या गलत तरीके से कह रहे हैं? सीधा सवाल पूछ रहा हूं मैं आपसे, इसमें गलत तरीका क्या हो गया भाई? गलत तरीका क्या हो गया इसमें?
देखिए, अल्लाह ना मिला और अल्लाह वहां मिला, अल्लाह तो हर जगह है।
अल्लाह की तलाश यानी हिंदुस्तान में उनको अल्लाह नहीं मिला, वो जाके अरब में अल्लाह मिला, जहां उन्होंने काबा शरीफ बनाया, वहां पर जाके अल्लाह मिला अरब में, भारत में अल्लाह नहीं है इसका मतलब।
ये कौन सी बात आप कर रहे हैं? आप ये आप उस किस नजरिए की बात कर रहे हैं? मैं उसी नजरिए को आपके सामने पेश कर रहा हूं। वो खुदा जो हर चीज का कादिर है, वो खुदा जो हर चीज पर कादिर है और वो जानता है कि रब के आपके दिलों में क्या चल रहा है और मेरे दिलों में क्या चल रहा है। वो मुतलाशी थे, 300 साल तक वो इबादत करते रहे
क्यों? अरे आपके हिसाब से भारत में अल्लाह नहीं मिला ना।
और इबादत करते हुए जहां पर उनकी दुआ मकबूल हुई वहां हजरत हव्वा की मुलाकात हुई।
अरे जब आदम अलैहिस्सलाम को भारत में अल्लाह नहीं मिला तो तुमको अल्लाह भारत में कैसे मिल जाएगा?
अल्लाह ना मिला, दुआ दुआ तलाश, दुआ करते हुए, दुआ करते हुए 300 साल तक अपनी दुआओं को मकबूल कराने के
अरे जियाई
अच्छा चलिए, आपको अब अब
लिए ढूंढते रहे
भाई, अगर
अब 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 आप नंबर
और
आदम
देने लगे।
हजरत हव्वा की
अलैहिस्सलाम,
एक सेकेंड, एक सेकेंड डॉक्टर रिजवान अहमद प्लीज रुक जाइए आप।
मुलाकात वहां हुई।
मुफ्ती मंजूर जियाई, 300 साल तक की आ, साधना का आपने अभी जिक्र किया, तपस्या का आपने जिक्र किया। जब आपको ये पता है तो जो सवाल तब से रिजवान अहमद आपसे पूछ रहे हैं कि कब भारत में आए और कब अपने कबीले के साथ अरब चले गए, आपको ये तारीखें नहीं मालूम है, लेकिन आपको ये मालूम है
कबीला, अरे कबीला ही नहीं है मैडम, उस वक्त का आदम का पहला वजूद है, पहला आदमी जमीन पर आता है तो कबीला कहां से आ गया? ये कबीला कहां से लेकर के आ रहे हैं?
डॉक्टर रिजवान अहमद,
मैं मैं अरे कबीला नहीं, सुनिए सुनिए, अरे सुन लीजिए ना, मैं बात कर रहा हूं बीबी हव्वा की, अबील अलैहिस्सलाम की और कबील अलैहिस्सलाम की, उनकी जो दो औलादें थीं।
ये पूछे कहां से ला रहे कबीला?
आप आज पूरे देश को यह बताइए कि आदम अलैहिस्सलाम को भारत में अल्लाह नहीं मिला, वो वो अल्लाह को ढूंढते ढूंढते अरब चले गए।
वो कहां औलादे हुई आपको मालूम है? ये क्या बात है, ला हौल वला कुव्वत, कैसी बात कर रहे हैं?
जब आदम अलैहिस्सलाम को भारत में अल्लाह नहीं मिला तो आपको भारत में अल्लाह कहां से मिल जाएगा भाई?
अरे सुनिए सुनिए सुनिए, इस तरीके की बातों को पेश करके आप किसी को भी या मुल्क के लोगों को वरगलाने की कोशिश ना करें रिजवान भाई।
ये इस तरीके की बातें क्या हैं? बिल्कुल सीधी बात है और आप जवाब नहीं दे पा रहे हैं।
हजरत आदम अलैहिस्सलाम अकेले इस ज़मीन पर आए।
इस तरीके की कौन सी बात है? क्या गलत बात बोली है मैंने?
हजरत आदम अलैहिस्सलाम, हजरत आदम अलैहिस्सलाम हिंदुस्तान की सरजमीन पर अकेले उतारे गए थे, आपको पता है? और हाबिल और काबिल का जो आप तज़किरा कर रहे हैं, हजरत हाबिल और काबिल को इस ज़मीन पर आने के बाद कब कब मुलाकात हुई?
और बीबी हव्वा,
हजरत हव्वा और हजरत आदम की मुलाकात 300 साल के बाद मक्का की सरजमीन पर होती है।
भाई मैं अब आपसे ये पूछ रही हूं, जिस बात पर, एक सेकेंड एक
उसके बाद हजरत हाबिल और
अरे
सेकेंड,
हजरत हाबिल को
भाई
ये ये मैंने आपको, आप दोनों को बात इसलिए करने दी, अभी थोड़ी देर पहले मुफ्ती मंजूर जियाई आप ही बातें कर रहे थे कि सबको इजाजत है, सबको इजाजत है अपने हिसाब से धर्म की व्याख्या की, धर्म के बारे में बात करने की।
बिल्कुल अब देखिए, लेकिन अल्लाह ना मिला तो हिंदुस्तान के लोग आ, आ,
इस डिबेट में सुन लीजिए, सुन लीजिए, let me finish please, let me finish, let me finish please.
बोलिए बोलिए।
इस डिबेट में तीन लोगों में सहमति नहीं है, तीन लोगों में।
हम्म,
मुझे तो इस डिबेट से आउट ही रखिए, मैं तीन पैनलिस्ट की बात कर रही हूं, उनमें सहमति नहीं है। और maulana arshad madani दूसरे धर्मों के प्रतिनिधियों के सामने एक के बाद एक कई बड़े दावे करके चले गए। ये क्या था सर? क्या जरूरत थी?
यही मैं आपसे कहना चाह रहा हूं, यही कहना चाह रहा हूं मैं आपसे,
इसी सवाल के साथ मैंने शुरुआत की थी और इसी सवाल पर मैं आपको वापस लेकर आई हूं।
यही आपसे बताना चाहता हूं कि यही हमें मुल्क के कानून ने, दस्तूर ने अपने राय को रखने के इख्तियारात दिए हैं।
क्या जरूरत थी?
जैसा आपने अभी रिजवान भाई साहब के बारे में कहा, तो उसी तरीके से arshad madani साहब को इख्तियार था और मुफ्ती मंजूर ज़ियाई को भी इख्तियार है और अदिति को भी इख्तियार है।
हाँ हाँ, आपको बिल्कुल अख्तियार है। अब ध्यान से सुनिएगा, अब जो मैं बात बोलूंगी, अब जो बात बोलूंगी, मैं ना सनातन की हिस्ट्री में जाऊंगी और ना मैं इस्लाम की हिस्ट्री में जाऊंगी।
बोलिए
मैं इस देश की सबसे होली बुक कॉन्स्टिट्यूशन की बात करूंगी। मेरे राइट्स में मेरे रिलीजियस बिलीफ को प्रैक्टिस करने का राइट है, लेकिन मेरे राइट्स में किसी दूसरे धर्म को रिडिक्यूल करने का या उसे नीचा दिखाने का या उसे सर्टिफिकेट देने का राइट अगर है तो डॉक्टर रिजवान अहमद मैं आपसे पूछ लेती हूं।
है
अदिति जी, आखिरी बात अपनी खत्म करूंगा, एक घंटा बीत गया, जवाब नहीं मिला कि arshad madani जी ने बोला वो हवा है, वो ताकत है, पूरी दुनिया उसने बनाई है। और आज जियाई भाई कह रहे हैं कि भारत में उतरने के बाद अल्लाह को ढूंढते ढूंढते वो अरब चले गए और उन्हें भारत में अल्लाह नहीं मिला। अरे जियाई भाई, अल्लाह के वास्ते थोड़ी बेहतर बातें किया करो भाई, जब कम से कम पैनल में मैं बैठा हूं।
अल्लाह को ढूंढ,
मुफ्ती मंजूर जियाई,
आप कुछ से कुछ कहते हैं अल्लाह को ढूंढते हुए, अपनी दुआओं को कबूल कराने के लिए अपनी दुआओं कर दुआएं करते करते, दुआएं करते करते।
अरे जरूरत क्या थी जब पूरी दुनिया अल्लाह।
अरे क्या जरूरत थी दुआ मांगने की, क्या जरूरत थी? क्या बात कर रहे हैं रिजवान भाई?
नहीं, आपका सवाल क्या उनसे?
दुआ मांगने पर भी पाबंदी है।
भारत अल्लाह का है या नहीं है?
किसने कहा नहीं है?
तो बस, तो फिर तो उनको अरब जाने की क्या जरूरत थी?
क्यों सफर करने के लिए आपको आपका मुल्क आपको सारी चीजों की इजाजत देता, आप अमेरिका क्यों जाते हैं? अरे रिजवान भाई, आप दिल्ली से बॉम्बे क्यों आते हैं?
चलिए खत्म करिए, खत्म करिए, मैं आपकी इज्जत करता हूं, खत्म करिए, मट्टी डालिए, खत्म करिए, खत्म करिए, डिबेट खत्म हो गया।
आप टीवी चैनल पर क्यों आते हैं? ऐसा बोलेंगे? कोई लॉजिक नहीं है आपके पास।
कुछ डिबेट में कुछ नहीं बचा, डिबेट में कुछ नहीं बचा, एक्सपोज हो गए आप लोग।
नहीं नहीं, डिबेट खत्म करने की बात नहीं है, लेकिन जो सवाल है उन सवालों पर बात होगी कि maulana arshad madani, और मैंने बार बार जिक्र किया है यहाँ पर LokeshMuni का, LokeshMuni के साथ जो दुर्व्यवहार हुआ, LokeshMuni ने जो सवाल उठाए और जो उस मंच पर हुआ, और फिर जो धर्म गुरु थे दूसरे, उन्हें उस मंच से जाना पड़ा।
इसलिए कॉन्स्टिट्यूशन के एतबार से
ये क्या, ये एक, मैं अब डेमोक्रेसी की बात करूंगी मुफ्ती मंजूर जियाई, उसी डेमोक्रेसी की बात करूंगी, क्या उस डेमोक्रेसी में इस तरह की तस्वीरें बहुत अच्छी हैं, बहुत हेल्दी हैं? All in the name of my rights.
का किसी भी मेहमान के साथ किसी भी किस्म की बेइज्जती करना, दुर्व्यवहार करना बिल्कुल गलत बात है और इसके अखलाक के खिलाफ भी है और शरीयत के खिलाफ है, दीन के खिलाफ है और हमारे जो मुल्क की सविता है और हम दोनों का जो अखलाक और मोहब्बत और प्यार के साथ जो हम रहते हैं, ये उसके भी खिलाफ है और जिसने भी किया है उस पर कड़ी कार्रवाई भी होनी चाहिए।
ठीक है डॉक्टर रिजवान अहमद, सवाल डिबेट खत्म नहीं होती है, डिबेट उस क्वेश्चन पर आती है जिस क्वेश्चन के साथ मैंने यहां पर शुरुआत की थी। ये maulana arshad madani, या मुझे कहना चाहिए मदनीज की, ये उनकी आदत है या शरारत है या फिर कुछ और है?
जी, बहुत ही संजीदगी से इसका जवाब दे दूं। ये हर मुसलमान की आदत है कि कैसे जैसे कर कर बाकी को जहन्नमी दिखाओ और अपने को सही दिखाओ। ये हमारे डीएनए में है, चाहे मदनी हो चाहे कोई और हो। मौके मौके पर कुछ दिखाता है, कोई नहीं दिखाता है, दिल में सबके एक बात है।
ठीक है मौलाना कादरी, चलिए मौलाना कादरी के साथ हमारा संपर्क इस वक्त टूटा हुआ है, लेकिन यहां पर यह सवाल जरूर है मुफ्ती मंजूर जियाई और डॉक्टर रिजवान अहमद, धर्मों की तारीख को वर्चस्व की लड़ाई बनाने की ये कोशिश क्यों की गई और ज़रूरत क्या थी? जैसा कि मैंने बार बार कहा, जाहिल हैं, घर वापसी का जिक्र यहाँ पर किया गया, सद्भावना की एक तरफ आप बात कर रहे हैं और दूसरी तरफ आप सर्टिफिकेट बांट रहे हैं और आप धर्मों की तारीख अपनी सुविधा के मुताबिक तय करने की कोशिश कर रहे हैं। डॉक्टर रिजवान अहमद, मुफ्ती मंजूर जियाई और मौलाना कादरी, आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया हमारे इस डिस्कशन में शामिल होने के लिए।